हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग I hope कि आप लोग सकसई होंगे और मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जिसके द्वारा आप अपना वेट आसानी से लोज कर सकते हैं तो आईए इस रेसिपी को हम बनाना सुरू करते हैं तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कटोरा दलिया तो इस दलिये को मैंने अच्छे से बिन लिया है और बिनने के बाद अब हम इसे साप पानी से धोलेंगे यहाँ गैस पे हमने एक पैन रग दिया है और इस पैन में हमने दलिया एट कर दिया है और इसमें हम कोई भी ओयल और घे अड नहीं करेंगे क्योंकि हम वेट लॉस के लिए रैस्पी बना रहे हैं और जिस बावल से हमने दलिया लिया था उसी बावल से हमें तीन कटोरे लग लगबग पानी एट कर देना है ताकि जो दलिया है वो आसानी से पक जाए और इस प्रकार हमने इसमें पानी एट कर दिया है यहाँ हमने लिए हैं 4-5 खजूर और इसे भी हम इसमें एट कर देंगे और इसे कबर करके रख देंगे और लगबग 2-3 सीटी आने देंगे और सीटी आ चुकी है और इसका प्रेसर ठंडा हो चुका है और इसे अब हम निकाल लेते हैं और चेक कर लेते हैं जो हमारा दलिया है वो पक करते इयार हो चुका है तो इस प्रकार देखिए कि दलिया अच्छे से पक चुका है अब हम दलिये में दूद एट कर देंगे दूद आप अपनी आप शक्ता नुसा कम जादा कर सकते हैं अगर आपको दलिया पतला बनाना है तो आप दूद जादा मिलाएए और अगर मोटा बनाना है तो दूद की कौंटिटी कम रखिए तो इस प्रकार हम इसे मिला लेंगे और गैस की फ्लेम पर इसे फिर से चड़ा लेंगे और इसे एक उबाल आने तक पका लेंगे अब दलिया हमारा उबल चुका है और रैस्पी बनकर तंग्यार हो चुकी है तो आईए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं तो इस प्रकार यह रैस्पी बन कर तंग्यार हो चुकी है और अगर आपको रैस्पी पसंद आए तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिए थैंक यू